हेलो फ्रेंड, जय बद्री विशाल। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ यूपी के हर घर की फेवरेट aloo katli. बहुत ही टेस्टी ये बनकर तैयार होता है बिना किसी झंझट के। घर में जो सामान आपके पास उपलब्ध है बस उसमें ही ये बनकर तैयार होता है और बहुत ज़्यादा समय भी नहीं लगता है। 10 से 12 मिनट में ये aloo katli बनकर तैयार हो जाता है। आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में दे सकते हैं और पूड़ी पराठे के साथ में भी खा सकते हैं, दाल चावल के साथ खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने चार आलू ले लिए थे, इसको मैंने छील लिया था और यहाँ पर बस इस साइज़ का हमें आलू को काट कट कर लेना है। बहुत पतला मत कट करिएगा वरना फिर ये पिस जाता है आलू और उसके बाद में टूट टूट कर बिखर जाते हैं आलू। तो बस यहाँ पर मैंने कढ़ाई रखा है और उसके बाद में मैंने दो बड़े चम्मच मैंने सरसों का तेल डाला है। आप जो भी food ऑयल यूज़ करते हैं वो आप ले सकते हैं। उसमें मैंने एक चम्मच जीरा और एक चम्मच मैंने राई दाना डाल दिया है। जब दोनों अच्छे से चटक जाएं उसके बाद में फिर मैंने 10 से 15 मैंने करी पत्ता डाला है और उसके बाद में बस बहुत ज़्यादा हमें करी पत्ता को चटकाना नहीं है। उसके बाद में तुरंत हमें आलू डाल देना होता है। गैस का फ्लेम एकदम हाई रहेगा और इसे हम लगभग तीन से चार मिनट तक इसको हम ऐसे ही भूनेंगे और तब तक हमें भूनना है जब तक कि इसमें रेड रेड ना दिखने लगे। साथ ही इसको भूनते समय में ये सिक्सटी परसेंट ये पक जाता है। तो यहाँ पर हल्का हल्का सा आप देख रहे हैं कि रेड रेड होने लगा है आलू, लेकिन अभी ये पका नहीं है। तो यहाँ पर ये सिक्सटी परसेंट पक चुका है। गैस का फ्लेम हमें बिल्कुल भी हमें लो नहीं करना है। हाई फ्लेम में ये क्रंचनेस आ जाता है इसमें। तो बस अब इसके फ्लेवर्स में चार चांद लगाने के लिए बस अब इसमें हम एक चम्मच भरकर मैंने कद्दूकस किया हुआ अदरक डालेंगे और अदरक को बस इसी आलूओं के साथ में हम भून भी लेंगे और इधर हमारा आलू भी अब रेड होने लगा है। तो बस अब हम कुछ मसाले तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक छोटा कटोरी मैंने लिया है, उसमें एक चम्मच मैंने धनिया पाउडर, आधा चम्मच मैंने जीरा पाउडर, साथ ही एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच मैंने काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और इसी के साथ ही मैंने आधा इन मसालों को हम इसमें डाल देंगे और उसके बाद में अब हम यहाँ पर नमक डाल देंगे। नमक अपने टेस्ट के अनुसार रहेगा। और हाँ, जो धनिया और जीरा वगैरह रहेगा ना, इसे आप आ, कुटा हुआ डालेंगे ना तो और ज़्यादा इसमें फ्लेवर आएगा। तो बस इसी के साथ ही मैंने आधा चम्मच मैंने कुटा हुआ लाल मिर्च डाल दिया है। अगर नहीं हो तो चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं। तो बस अब इन मसालों को खूब अच्छे से हमें आलूओं के साथ में मिक्स कर लेना है। हाँ, हमें गैस का फ्लेम मसाले डालते ही तुरंत हमें स्लो कर देना है, वरना हमारे मसाले जल जाएंगे। तो बस आलूओं को खूब अच्छे मसालों के साथ में हम भून लेंगे, जिससे कि हर एक आलू में ये मसाले लग जाएं। तो बस यहाँ पर मैंने दो चम्मच मैंने पानी लिया है और अब इसमें डाल देंगे। तो बस इसी की भाप में जो हमारा सिक्सटी परसेंट ही पका है ना, तो ये हंड्रेड परसेंट पकेगा। तो बस अब यहाँ पर डालते ही तुरंत हमें इसको ढक कर दो मिनट के लिए छोड़ देना है और दो मिनट के बाद अब इसको हम देखेंगे तो आलू बहुत अच्छे से पक चुका है। और अब यहाँ पर पूरी तरीके से हमारी ये aloo katli तैयार है। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा स्पेचुला से देखने की कोशिश कर रही थी कि लेकिन स्पेचुला है ना तुरंत मुड़ जाता है तो इस वजह से इसे पता नहीं चल पा रहा था। लेकिन हाँ ये है, चलाते समय ही आलू कुछ टूट रहे हैं तो इससे पता चल जा रहा है कि हाँ ये बिल्कुल पक चुका है। तो बस अब ये चेक भी हो गया है तो बिल्कुल एकदम ये हमारा तैयार हो चुका है। तो इसमें एक चम्मच भरकर अमचूर पाउडर और अमचूर पाउडर नहीं है तो अनारदाना पाउडर भी आप डाल सकते हैं। तो डालने के बाद में अब इन सबको हमें आलूओं के साथ में अच्छे से मिक्स कर लेना है कि जिससे कि अमचूर पाउडर भी अच्छे से हर एक कतली में लग जाए। बहुत ही चटपटा सा स्वाद आता है और इसे आप पूड़ी, पराठे या दाल चावल के साथ छोड़िए, आप चाय के साथ पाएँगे ना तो इसको पूरा फिनिश कर जाएँगे। तो फ्रेंड्स, एक बार हमारे कहने से आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। धनिया पत्ती हो तो ज़रूर इसमें डालिएगा। और हाँ गैस का फ्लेम अब हमें बंद कर देना है और यहाँ पर एक मिनट तक लगभग इसको हम अच्छे से चला लेंगे, जिससे कि मसाले और सारी चीज़ें या अमचूर पाउडर खूब अच्छे से मिक्स हो जाएँ। तो बस अब यहाँ पर हम गैस का फ्लेम हमने बंद कर लिया है और बस हमने लिया है एक प्लेट और अब इन कतलियों को इसमें हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। और आप देख सकते हैं कि देखने से ही इतना ज़बरदस्त ये लग रहा है तो सिर्फ देखने से ही नहीं, ये खाने में भी बहुत ज़बरदस्त ये लगता है। तो फ्रेंड्स, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और हाँ, अगर ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। Okay friend, thanks for watching.